सर नमस्ते।
नमस्कार सर।
सर आपका शुभ नाम क्या है?
अशोक।
अशोक जी, आप कहाँ के रहने वाले हो?
ईसामपुर, तहसील आलोट, जिला रतलाम।
अच्छा अच्छा अच्छा।
जी सर।
आ, सर मैं पूछना चाहता था आपसे कि आपने हमारे कंपनी का एसली पी एस प्राइवेट लिमिटेड का खाद लिया था।
हम्म। जी सर।
आपने ये कितने बीघे का खाद लिया था सर? कुछ थोड़ा सा जानकारी दोगे ताकि ये जानकारी किसानों तक पहुँचे।
सर मैंने लिया था लगभग छः बीघा का।
छः बीघे का आपने खाद लिया था सर।
जी सर।
आ, तो सर एक बीघे में ये कितना खाद डलता है इसके बारे में बताओ और कितना मतलब क्या क्या चीज़ें मिला के आपने डाली।
जी सर।
जी।
इसमें सर अपने को बीघा का चार किलो bhu vita और उसमें मिला के आई, आई क्या नाम उसका आई पी इक्को हरियाली दोनों मिला के बीघा में चार किलो डाला अपन ने।
अच्छा बीघे का अच्छा हाँ। इक्को हरियाली। हाँ। अच्छा एक बीघे में आपने चार किलो डाला।
जी सर।
उसके साथ में आपने कोई सा दूसरा खाद मिलाया सर के खाली यही खाद डाला है?
सर ये दोनों ही खाद डाले उसमें और कुछ नहीं मिलाया अपन उस हाँ ये कुछ भी नहीं इसमें कौन सी भी मात्रा नहीं दी इनके अलावा अपन ने।
अच्छा जैसे डीएपी राकोड़िया वगैरह ये कुछ भी नहीं मिलाया? अच्छा कोई सी मात्रा नहीं दी। तो आपको सर रिजल्ट कैसा क्या लगा आप थोड़ा हमें बता सकते हो?
जी सर आपको यूँ बताना चाहूँगा कि जैसे ये गाँव है अपने और इसके पास में थोड़ा सा उस खा उस में अपने ने राकोडिया डाला।
हाँ। अच्छा अच्छा। तो ठीक है सर, आप ये देख सकते हो इन भाई साहब का कहना है अशोक जी का कि ये गेहूं जो खड़े हैं ये गेहूं इन्होंने bhu vita और इक्को हरियाली दोनों चीज़ें मिला के इन्होंने डाली है और ये गेहूं आप देख सकते हो बहुत ही शानदार खड़े हैं। दूसरी चीज़ सर मैं आपसे एक ये जानना चाहूँगा और किसानों तक पहुँचाना चाहेंगे कि जो लोग यूरिया देते हैं, आपने ये गेहूं पिला के इसमें क्या आपने यूरिया दिया सर?
जी नहीं सर अपने ने यूरिया नहीं दिया। उसमें एक दवाई की डब्बी दी थी कंपनी द्वारा।
अच्छा यूर अच्छा यूरिया के बदले आपने वो दवाई की डिब्बी जिसका नाम याद है सर आपको क्या?
हाँ सर PGPR हाँ जो अभी मैंने कल परसों छांटी इसमें पीजीपीआर।
पीजीपीआर बोल। अच्छा अच्छा आपने गेहूं पिला के फिर डाली सर?
गेहूँ पिला के बाद पेड़ टिकने लगे अपने और मैंने दवा का छिड़काव किया।
अच्छा अच्छा तो सर आपको बहुत ही शानदार इसका रिजल्ट मिल रहा है। देख सकते हो आप कहीं ना कहीं जो ये गेहूं है बहुत ही सेफ्ट खड़े हैं और इन्होंने मतलब यूरिया का इस्तेमाल नहीं किया है। मतलब कुल मिला के कहना ये चाहते हैं सर के ऑर्गेनिक खेती करी है इन्होंने जैविक, और वो भी S L P S private limited का खाद यूज़ करके।
जी बिल्कुल।
और खाद में मज़ा आया सर आपको?
जी बिल्कुल आया।
अच्छा आप जो बता रहे थे आपका एक और खेत है जो पास में जिसमें आपने यूरिया डीएपी और राकोडिया कुछ बता रहे आपने जो डाला,
हाँ सर अभी मैंने राकोडिया डालने के बाद गेहूँ फूंक दिए थे।
उस खेत को आप दिखा सकते हो तो?
ये सर पास में ही है इसका रिजल्ट मैंने
हाँ तो हम एक बार इनका ये दूसरा खेत भी देखना चाहेंगे जिनमें जिसमें भैया बता रहे हैं।
इसके उधर मैंने यही इस्तेमाल किया था पहला।
ये गेहूं देख सकते हो सर आप। आपने इसमें सर क्या डाला है थोड़ा सा कैमरा के
इसमें सर मैंने एक तो राकोडिया खाद डाला और पिलाने के बाद यूरिया फूंका अभी।
हाँ अच्छा बस और कुछ नहीं डाला आपने?
जी सर। अभी तक कुछ भी नहीं डाला इसमें भी, बस यही दवाई भी, ये इसका रिजल्ट ये है सर।
मत अच्छा, मतलब आपने ये देखने के लिए, रिजल्ट देखने के लिए इसमें
हाँ मैंने इस्तेमाल किया, मैं चलो ठीक है, पहले इसमें भी इतना ये रखे, पहले एक बीघा खेत अपने ने अलग से रखा था इस खेत के लिए, और टोटल दवाई यही ली अपने ने छः बीघा की, और एक बीघा ज़मीन में अपने ने हर बार खाद डालते वो डाला अपन ने।
अच्छा। अच्छा। अच्छा, तो आपको सर इसमें क्या लग रहा है, मतलब कितना डिफरेंस है कि नहीं है कि क्या है?
सर इसका डिफरेंस काफ़ी अंतर इन दोनों में, तो जैसे कि ये दिख रहा है आपको, ये खुद आप भी,
अब आप ये देख सकते हो इसमें काफ़ी डिफरेंस बता रहे हैं और दिख भी रहा है सामने के काफ़ी डिफरेंस है। तो सर आप किसानों को क्या कहोगे इसके बारे में?
मैं तो यही कहूँगा सर कि जैसे कि ये खाद अच्छा bhu vita ये इस्तेमाल करें, मैं तो हर बार यही करूँगा अभी, तो मुझे काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिला इसका।
हाँ। अच्छा, आप अच्छा अच्छा, ठीक है सर।
जी सर।
तो आप कंपनी को भी क्या कहना चाहोगे सर? कंपनी के बारे में कुछ, कंपनी के बारे में कुछ दो शब्द आप बताइएगा।
कंपनी को मेरी तरफ से धन्यवाद सर। सर कंपनी को धन्यवाद जो काफ़ी अच्छी खाद का इस्तेमाल कर हमें भी दे रही है।
अच्छा अच्छा, चलो ठीक है सर, अगला वीडियो में बने रहे, हम अगला वीडियो बनाएंगे इन सर का।